तो आज हम बात करने वाले हैं बच्छो डफरेंट टैप आर्टस बीम सेक्शन के बारे में हमारे पास कौन-कौन से टाइप के आर्टस बीम सेक्शन होते हैं वो आज हम समझने वाले हैं तो ऐसे ही कुछ daily dose और concepts के लिए अगर आप जोड़ना चाहें बच्छो तो हम लोग by juice exam prep के साथ जोड़ सकते हैं जिसमें आपको concept और numerical type के जो short duration में आपको questions होते हैं वो भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे तो आईए बच्छो समझता हैं simple सा funda है जिसमें माल लीजें यह मेरे पास RC bean का एक section है और यहाँ पर मेरे पास इसका width दे रखा है let us consider bean इसका overall depth हम माल लेते हैं capital D और यहाँ पर हम माल लेते हैं बच्छो हमारे पास AST given है that is basically area of tension reinforcement ठीक है let us suppose the depth of this particular reinforcement from the top is small d इसका माल लेते हैं हमारी effective depth है तो जैसे कि आप जानता है बच्छो कि यहाँ पर हमारे पास जो force आता है that is basically C force it is equal to how much it will be equal to 0.36 FCK B into XU correct और हमारा T force कितना आता है बच्छो टी force आता है 0.87 FY into AST और इन दोनो forces की बीच में जो lever आम होती है that is basically D minus 0.42 XU अब सारा game किस चीज़ का है सारा game बच्छो हमारी actual depth of neutral axis और limiting depth of neutral axis का comparison का है जैसे अभी हम माल लेता है हमारे पास अभी जो available है बच्छो वो XU है that is actual depth of neutral axis तो इस depth of neutral axis तक के concrete को हम consider करते है हमारी analysis में और इसके नीचे जो concrete available है उसे ignore कर दिया जाता है correct तो अब हमारे पास तीन type की condition आती है क्या condition आती है जरा इसे गौर करते हैं बच्छो माल लेता है कि हमारे पास जो actual depth of neutral axis है वो less than XU limiting है तो इसका मतलब मारा section क्या हो गया under reinforce section है अगर under reinforce section है तो उस case में हमें MR MR क्या होता है moment of resistance right moment of resistance कैसे निकालता है C force into lever arm या फिर हम लिखते हैं बच्छो T force into lever arm तो यहाँ पर हमारे पास C force कितना है C force हमने अलड़ी लिख रहा है 0.36 FC के B into XU और T force कितना है 0.87 FY into AST और lever arm कितना है D minus 0.42 XU तो अब simple साफ अंडर गरना है बोलू बच्छो अगर आपके पास under reinforce section है इसका मतलब आपका कौन सा material पहले फेल होगा steel पहले फेल होगा और यहाँ पर अगर moment of resistance आप निकालना चाहें तो आप इन दोनों formula से moment of resistance निकाल सकते है दूसरा type के अगर हम section की बात करें तो अगर XU is equal to XU limiting हो जाता है बच्छो तो इसका मतलब है अगर मैं तीसरे type की section की बात करूँ that is XU greater than XU limiting तो इस case में बहुत ध्यान रटना बच्छो आप XU use नहीं करेंगे to find out MR यहाँ पर आपको XU limiting ही use करना है to find out MR और सिफ आपको निकालना होगा MR compression side से tension side से अगर आपने MR निकाला वो जादा value देगा जो कि allowed नहीं है और यहाँ पर क्या fail होगा बच्छो concrete fail होगा पहले तो यह था हमारे एक छोटा सा view गच्छो जो कि हमारे different type of section के बारे बताता है कि हमारे पास 3 type के section होता है under reinforce, over reinforce and balance जो कि आपके RCC beam के अंदर देखने के बिलता है तो within 2 minute हमने यह सारी चीज़े एक बार revise कर ली quickly ताकि आप अपने exam में से apply कर सके so thank you so much बच्छो let's meet in the next session